Good morning all of you. Subodh Vyakaran से चैप्टर नाइन विशेषण एडजेक्टिव आज हम पढ़ेंगे। विशेषण क्या होता है? संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। यहाँ देखिए कुछ उदाहरण दिए हैं। महात्मा गांधी महान थे, यह इमारत ऊँची है, मोहन ने लाल कोट पहना। ऊपर दिए सभी वाक्यों में महान, ऊँची और लाल शब्द महात्मा गांधी, इमारत और कोट की विशेषता बता रहे हैं। व्याकरण में ऐसे शब्दों को विशेषण कहते हैं। चलिए अब चलिए अब विशेषण की परिभाषा देखते हैं। जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है, उन्हें विशेषण कहते हैं। जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम इसकी विशेषता बताता है, उसे विशेषण कहते हैं। चलिए अब विशेष्य देखते हैं। विशेषण जिस संज्ञा या सर्वनाम शब्द की विशेषता बताता है, उसे विशेष्य कहते हैं। विशेषण संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द को विशेषण कहते हैं, पर संज्ञा और सर्वनाम के भी विशेषता बताने वाले शब्द को विशेष्य कहते हैं। जैसे ये देखिए, महात्मा गांधी महान थे, उदाहरण जो ऊपर लिखा है, वह यह इमारत ऊँची है, मोहन ने लाल कोट पहना। इसमें विशेषण तो हमने ऊपर देख लिया था, महान, ऊँची, लाल, यह विशेषण है। अब विशेष्य इसमें देखिए, महात्मा गांधी यह एक संज्ञा है और यह विशेष्य है इसमें। इमारत यह भी विशेष्य है, कोट यह भी विशेष्य है। जबकि यह इमारत ऊँची है, इसमें यह सर्वनाम है। मोहन ने लाल कोट पहना, मोहन यह संज्ञा है। महान ऊँची लाल यह विशेषण है, तो महात्मा गांधी, महा इमारत, कोट यह विशेष्य है। चलिए विशेषण के भेद देखते हैं। विशेषण के चार भेद होते हैं, गुणवाचक, परिमाणवाचक, संख्यावाचक, सर्वनामिक।
गुणवाचक विशेषण, परिणामवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण और सर्वनामिक विशेषण। इसमें विशेष क्या है ये देखते हैं। विशेषण की रचना संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया तथा अव्यय शब्दों से की जाती है। विशेषण मूलतः संज्ञा शब्दों से ही बनते हैं। सबसे पहले हम आज पढ़ेंगे गुणवाचक विशेषण। इसमें गुण से ही यह पता चलता है कि इसमें कुछ अच्छा, बुरा, उसका रंग, आकार, यह सारे गुण होंगे। चलिए अब हम पढ़ेंगे गुणवाचक विशेषण। जो विशेषण संज्ञा या सर्वनाम शब्दों के गुण, दोष, आकार, रंग, स्वाद, अवस्था, काल, स्थान आदि का बोध कराते हैं, उन्हें गुणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे उदाहरण देखिए, यह आदमी अमीर है, अमीर यह उसका गुण है। यह कमीज मैली है, मैली यह उसका गुण है। सत, सस्ता सामान मत खरीदो, सस्ता यह गुण है। यह वह लड़की सुंदर है, सुंदर यह उसका गुण है। चलिए कुछ मुख्य गुणवाचक विशेषण देखते हैं। कुछ गुणवाचक विशेषण इस प्रकार है। गुण में देखिए, सरल, सीधा, अच्छा, दयालु, उदार, सच्चा, मेहनती आदि यह सभी आएंगे। दोष में कामचोर, बेईमान, बुरा, मूर्ख, कठोर, झूठा, अयोग्य। दोष में कामचोर, बेईमान, बुरा, मूर्ख, कठोर, झूठा, अयोग्य आदि यह आएंगे। आकार चपटा, टेढ़ा, पतला, लंबा, चौड़ा, छोटा, बड़ा, गहरा, उथला आदि। रंग जामुनी, नीला, पीला, हरा, गोरा, आसमानी, भूरा, लाल। स्वाद चटपटा, कड़वा, खट्टा, तीखा, नमकीन, मीठा, जायकेदार। अवस्था गीला, जवान, कमज़ोर, मजबूत, गरीब, अमीर, स्वस्थ, बीमार। काल नया, पुराना, आधुनिक, प्राचीन, क्षणिक, मासिक, साप्ताहिक। स्पर्श कोमल, मुलायम, कठोर, नरम, चिकना, खुरदरा। स्थान शहरी, ग्रामीण, अमरीकी, जापानी, रूसी। ध्वनि मधुर, कर्कश, धीमी, तेज, मंद, तीव्र आदि। गंध, सुगंध, दुर्गंध।
खुशबू, सुवासिक, सुगंधित, बदबूदार आदि। यह गुणवाचक विशेषण है, जिसमें गुण, दोष, आकार, रंग, स्वाद, अवस्था, काल, स्पर्श, स्थान, ध्वनि, गंध, इन सब में हम इन शब्दों का उपयोग कर सकते हैं। चलिए दूसरा विशेषण देखेंगे हम, परिमाणवाचक विशेषण। जो विशेषण संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की माप, तौल, मात्रा, माप, तौल, मात्रा आदि का बोध कराते हैं, उन्हें परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। उदाहरण देखिए, चार किलो चीनी मांग लो। यहाँ चार किलो है, यह मापा गया है, यह तौला गया है। इस काम में बहुत पैसा खर्च होगा। यहाँ बहुत, यह बताया गया है कि इसमें बहुत पैसा खर्च होगा, यहाँ मात्रा बताई गई है। यह कालीन 20 मीटर लंबा है। यहाँ माप बताया गया है कि हाँ, यह कालीन 20 मीटर लंबा है। हलवे में इतना इतना घी पर्याप्त रहेगा। यहाँ यह मात्रा बताई गई है कि इसमें हलवे में इतना घी पर्याप्त रहेगा, बहुत रहेगा। जहाँ माप तौल मात्रा आती है वहाँ परिमाणवाचक विशेषण होता है। अब इस विशेषण के भी दो भेद है, परि, परिमाणवाचक विशेषण के भी दो भेद है। सबसे पहला निश्चित परिमाणवाचक विशेषण, दूसरा अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण। यहाँ नाम से ही यह पता चलता है कि एक में निश्चित है और दूसरे में अनिश्चित। चलिए निश्चित परिमाणवाचक पढ़ते हैं विशेषण। जो विशेषण किसी निश्चित परिमाण को प्रकट करते हैं उन्हें निश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। उदाहरण, तीन लीटर दूध लाओ, तीन लीटर लेना है, यह निश्चित है। उसके पास चार हज़ार रुपये है, चार हज़ार रुपये उसके पास है, यह निश्चित है। यह हार दस तोले का बना है, दस तोले का बना है यह हार, यह निश्चित है कि यह दस तोले का ही बना है। भूखे व्यक्ति से, भूखे व्यक्ति ने आठ रोटी खाई, भूखे व्यक्ति ने आठ रोटी खाई, यह निश्चित है कि उसने आठ आठ रोटी खाई है। इसमें जो परिमाण लिया है वो निश्चित तौर पे बताया गया है, इसलिए यह निश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहलाता है। अब अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण देखेंगे। वे विशेषण जो अनिश्चित परि वे विशेषण जो अनिश्चित परिमाण को प्रकट करते हैं, उन्हें अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। उदाहरण, हमें अभी काफ़ी दूर जाना है। दूर तो जाना है, पर कितनी दूर जाना है यह पता नहीं। अनिश्चित। सब्जी की थोड़ा, सब्जी के साथ थोड़ा अचार भी दो। अचार तो दो, पर कितना दो यह पता नहीं, इसलिए यह अनिश्चित परिमाण होगा। मुझे कुछ पल के लिए आराम चाहिए। आराम तो चाहिए, पर कितने पल के लिए पता नहीं। दावत में अनेकों लोग आए हैं। दावत में लोग तो आए हैं, पर कितने लोग आए हैं पता नहीं। यहाँ निश्चित तौर पे कुछ भी पता नहीं, कुछ भी पता नहीं होता है। वहाँ अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण वह कहलाता है। तीसरा विशेषण देखेंगे, संख्यावाचक विशेषण। इससे, इसके नाम से ही यह पता चलता है कि यहाँ संख्या एक डिजिट बताई जाएगी। चलिए इसकी परिभाषा देखते हैं। संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की संख्या का बोध कराने वाले विशेषण को संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। उदाहरण, यह उसका पहला बालक है। पहला, यह संख्या हो गई। उसे 20 साल की सजा मिली। 20 यह संख्यावाचक हो गया। हमें तुमसे दुगनी शक्ति, हम तुमसे दुगनी शक्ति रखते हैं। दुगनी यह संख्या हो गई। भारत ने लंका को चार विकेट से हराया। चार यह संख्या हो गया। यहाँ चारों उदाहरण में आपको संख्या बताई गई है निश्चित तौर पे, इसलिए यह संख्यावाचक विशेषण की विशेषण कहलाते हैं। कल हम संख्यावाचक विशेषण के भेद पढ़ेंगे।